प्रिय स्नेही साथियों, नमस्ते। मैं chandanbhaiya Hindilab में आपका स्वागत करता हूं। यदि आप इस चैनल से अभी-अभी जुड़े हैं तो देर किस बात की, जल्दी से लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कीजिए और इन रोचक, सृजनात्मक व ज्ञानवर्धक गतिविधियों की जानकारी मौलिकता के साथ सबसे पहले पाइए। बेल आइकन को भी अवश्य दबाइए। आज मैं आपके लिए चाँद प्रश्नोत्तरी की कड़ी में पांचवीं गतिविधि लेकर उपस्थित हूँ। इसे हल करने से भाषा पर हमारी पकड़ मजबूत होती है, मौलिक चिंतन को बढ़ावा मिलता है, मस्तिष्क की सक्रियता काफ़ी बढ़ती है तथा शब्दकोश में वृद्धि होती है। कई प्रतियोगी परीक्षाओं में भी यह बहुत सहायक साबित होगी। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं। नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर परी से आरंभ होने चाहिए, अर्थात नीचे जितने भी सवाल दिए हैं सभी के उत्तर परी से शुरू होने चाहिए। पहला सवाल, चारों ओर चक्कर लगाना। दूसरा सवाल, जान पहचान। तीसरा सवाल, रोगी की देखभाल। चौथा सवाल, परिवार के सदस्य। पांचवा सवाल, अनुभवी या विकसित। छठा सवाल, परंपरा। सातवां सवाल, बदलाव। आठवां सवाल, यातायात के साधन। नवां सवाल, अच्छी तरह चलाना। दसवां सवाल, शादी या विवाह। ग्यारहवां सवाल, प्रांगण। बारहवां सवाल, हालात या अवस्था। तेरहवां सवाल, माहौल। चौदहवां सवाल, पूरी तरह त्याग देना। पंद्रहवां सवाल, नतीजा। सोलहवां सवाल, अनुमान करना। सत्रहवां सवाल, मेहनत। अठारहवां सवाल, पहनावा। उन्नीसवां सवाल, नाप तौल। बीसवां सवाल, भरा हुआ या संतुष्ट। इक्कीसवां सवाल, स्वच्छ या शुद्ध। बाईसवां सवाल, निर्वाचित सदस्यों की सभा।
तेईसवां सवाल, विकास के लिए तैयार की गई रूपरेखा। चौबीसवां सवाल, सीमित शब्दों में विषय की व्याख्या। तो लगाइए दिमाग, सोचिए जवाब और कमेंट बॉक्स में भेजिए जवाब। यदि आप परी से आरंभ होने वाले इन शब्दों के अलावा कुछ नए शब्द सोच सकते हैं तो कम से कम चार नए शब्द कमेंट में लिख कर भेजिए। फिर मिलते हैं चाँद प्रश्नोत्तरी की अगली कड़ी में। तब तक के लिए धन्यवाद।